इंडियन टीवी न्यूज पूरे देश में अपने रिपोर्टर्स नियूप्त कर रहा है दोसों अगर आप धी हमारे चैनल के साथ जुड़कर रिपोर्टर के रूप में काम करना चाहते हैं तो नीचे कमंट में अपना जिला और मुबाइल नंबर लखे हम आपको कॉल करकर सारी जानकारी देंगे या फिर आप स्क्रीन पर दिखाये गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं इंडियन टीवी न्यूज एक नैशनल डिजिटल न्यूज चैनल है पूरे भारत में हमारे रिपोर्टर्स काम करते हैं LCD टीवी नहीं है ग्राम पंचायद सिमार्या में नहीं सुनाया गया ग्रामिनों को प्रदान मंत्री का संबोधन 2 अक्तूबर गांधी जंती के उपलक्ष में माननीय श्री प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी द्वारा संबोधन दिया गया आपको बता दें कि जिला पंचायद द्वारा आदेश यारी कर बताया गया था कि ग्रामीडों को LCD के माध्यम से प्रधान मंत्री का सम्भोधन सुभा 10 बजे से 12 बजे तक दिखाना है परंतु यहां ग्राम पंचायद सी मरिया में जिला प्रशासन की भी नहीं सुनी जाती बता दें कि जब इंडियन टीवी नियूज ग्राम के ग्रामीडों से बातचीत करने पहुचा तो ग्राम के मश्थूरों द्वारा यही बताया गया कि ग्राम पंचायद सी मरिया में कम्प्यूटर बनाने की याड में एक ही महीने में तीन बिल लगाया गया है आपको बता दें कि बिल में सचिफ के फर्जी साइन है और बिल में दिनाक भी नहीं डाला गया ये भी बता दें कि ग्राम पंचायत सिमर्या में इतना भ्रष्टाचारी क्यों है ग्राम पंचायत में LCD TV नहीं है फर्जी बिल लगाया जाता है ग्रामिन जाए तो जाए कहां और किसके पास कुहार लगाएं क्योंकि यहां तो प्रशासन द्वारा आदेश चारी किया गया पत्र को भी मानने को तयार नहीं LCD TV रोजकार सहायक अपने घर में रखे हुए हैं आपको बता दे कि इस बारे में पहले भी शुकायत की जा चुकी है लेकिन फिर भी रोजकार सहायक की दादागीरी देखने को मिलती है आज भी LCD TV रोजकार सहायक आपने पास रखे हुए हैं लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि इसमें शासन प्रशासन कितनी पहल करता है लवकुष राठोर तहसील ब्यूरो रिपोर्टर जिला दिंडोरी मध्यप्रदेश अब यह लेटर किसके नाम से दिये गया है पंचाईत वालेट वालेटस वालेटस पłemड़ी समझेव के नाम से अधिये다고 है अच्छा up the चाहते हैं तो आप चाहते हो कि राजु करें है यह आपने आज पास की हर खबर से अपडेट रहने के लिए डाउनलोड कीजिए इंडियन टीवी न्यूस का अंड्रॉइड आप्लिकेशन साथ ही विजिट करें हमारी साइट इंडियन टीवी न्यूस डॉट इन पर